उत्तराखंड में तराई में इस बार समय पर बारिश नहीं होने से धान की खेती बुरी तरह प्रभावित हो गई है। प्रति एकड़ आठ से दस क्विंटल तक धान का उत्पादन गिरने की आशंका से किसान परेशान हैं। उत्पादन कम होने का असर खुले बाजार पर भी पड़ेगा। वहीं धान के महँगा होने पर चावल के भाव बढ़ना तय है। ऐसे में आटे के बाद चावल भी महँगा हो सकता है। दरअसल जिले में एक लाख हेक्टेयर में धान की खेती होती है। छोटी बड़ी जोत वाले एक लाख उनतीस हजार किसान धान की खेती से जुड़े हैं। इस बार जुलाई और अगस्त में बारिश नहीं के बराबर हुई और किसानों का कहना है कि कई खेतों में पौध में कलियाँ तक नहीं फूट पाई। पिछले साल की तुलना में बालियाँ भी कम हैं और इसका खामियाजा भी किसान को बाजार में उठाना पड़ेगा। किसान किसानों का कहना है कि विगत वर्ष तक प्रति एकड़ 28 से 30 क्विंटल की तुलना में अब 20 से 22 क्विंटल तक धान निकलने की संभावना है। वहीं बहादराबाद क्षेत्र में भी धान के उत्पादन में कमी आने की संभावना है और मुख्य कारण पूर्व की भांति बीज की प्रजाति का न होना और फसलों का समय से पानी न मिल पाना इसका एक कारण है। किसानों ने दावा किया है कि मिट्टी और नई फसल के बीज मेल नहीं खा रहे। वहीं रुड़की क्षेत्र में भी धान का रकबा कम हो चुका है। किसानों का कहना है कि एक तो समय पर बारिश नहीं हुई, दूसरा मंडी न होना इसका सबसे बड़ा कारण है। किसान अपना धान बेचने के लिए पंजाब और हरियाणा की मंडियों पर निर्भर हैं। रेट भी धान के नहीं बढ़े हैं। इस बार खुले बाजार में 1509 वैरायटी का धान पैंतीस सौ रुपये क्विंटल के आसपास चल रहा है। वहीं पंजाब की तर्ज पर प्रदेश में भी मंडियाँ स्थापित होनी चाहिए। जिले में गन्ने और धान की मुख्य फसल है। नदियों के आसपास जिले के किसानों के खेत हैं, लेकिन कुछ सालों से धान का रकबा घटता जा रहा है। किसानों ने कहा है कि धान मंडी न होना रकबा घटने का कारण है। जिला मुख्य अधिकारी की माने तो उनका कहना है कि रकबा इतना घटा कि इसका आकलन किया जाएगा। वहीं तराई किसान संगठन की माने तो उन, उनका कहना है कि धान की खेती करने वालों पर दोहरी मार पड़ी है। बिजली कटौती से खेतों की लागत में जबरदस्त इजाफा हुआ है। अधिकांश किसानों ने डीजल फूंककर खेतों को पानी दिया। यूरिया महँगा होने से भी दिक्कत है। बावजूद इसके फसल प्रभावित हो रही है। प्रति एकड़ 20 से पच्चीस हजार तक अतिरिक्त खर्च हुए हैं, जबकि विगत वर्ष तक ये खर्च 15 से बीस हजार तक आता था। इस वर्ष जुलाई अगस्त में धान की फसल की बुआई के बाद बारिश नहीं हुई। अब बेमौसमी बारिश हो रही है और इससे 20 से 30 फीसदी धान की फसल से उत्पादन कम होने की संभावना है। वहीं यूपी बिहार में जहां धान की 40 फीसद फसल बारिश पर निर्भर है, वहां बारिश कम होने से धान का उत्पादन घटेगा। अगर तराई में धान का निर्यात अन्य राज्यों को हुआ तो इस स्थिति से धान के रेट बाजार में बढ़ सकते हैं और इसका असर बाजार रेट पर भी पड़ेगा। Bureau report, market times TV.